नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, केवल 10 दिनों में आँखों से चश्मा हटाने के लिए आजमाएँ घरेलू रामबाण उपाय। आज का हमारा यही टॉपिक है। आजकल हर किसी की आँखों पर चश्मा चढ़ा हुआ दिख जाएगा। लोगों के खराब लाइफस्टाइल एवं खान पान के कारण ये समस्या हो जाती है। बच्चे हों या बड़े, पौष्टिक खाने को छोड़कर बाजार में मिलने वाले फास्ट फूड की ओर ज़्यादा आकर्षित हो रहे हैं। जंक फूड से ज़्यादा शारीरिक समस्याएं होती हैं। आजकल बच्चे मोबाइल, टीवी, लैपटॉप में घुसे रहते हैं, जिसके कारण छोटी उम्र में उन्हें चश्मा लग जाता है। आपको बता दें कि टीवी से निकलने वाली किरणें आँखों के लिए काफ़ी हानिकारक होती हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें चश्मा लगाना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता, पर नज़र कमज़ोर हो जाने के कारण लगाना ही पड़ता है। अगर आप अपनी आँखों पर लगे इस चश्मे से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा सोचिए मत। आज जो हम आपको घरेलू रामबाण उपाय बताने जा रहे हैं उसे ज़रूर अपनाइए। इस उपाय के प्रयोग से केवल 10 दिनों में आपका चश्मा उतर जाएगा। आपको जो ज़रूरी सामग्री चाहिए होगी इसके लिए वो नोट कीजिए। आपको बादाम चाहिए होगा, सौंफ चाहिए होगी, कुब्जा मिश्री चाहिए होगी। अब इसे बनाने की विधि जानते हैं। इन तीनों चीज़ों को बराबर मात्रा में ले लीजिए, फिर इनको अच्छी तरह बारीक पीसकर पाउडर बना लीजिए। अगर कुब्जा मिश्री उपलब्ध ना हो तो साधारण मिश्री का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। अब किसी कांच के डब्बे में इस पाउडर को भरकर रख दीजिए। इस पाउडर का सेवन रात को सोने से पहले दूध के साथ आपको हर रोज़ करना है। रोज़ाना इसका सेवन करने से 10 से 12 दिनों में ही आपको असर दिखने लगेगा। थोड़े ही दिनों में इसके सेवन से आपको चश्मे से छुटकारा मिल जाएगा। जो लोग शुगर से ग्रस्त हैं वो इसका सेवन ना करें तो बेहतर होगा। उनके लिए इसका सेवन करना हानिकारक हो सकता है। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया हो तो अपने दोस्तों से आप शेयर भी कर सकते हैं, जिससे कि उनको भी अच्छी जानकारी प्राप्त हो सके। तो देखा दोस्तों, आप सभी ने, आप अपनी आँखों के चश्मे को हटाने के लिए इस विधि को अपना सकते हैं, इस नुस्खे को अपना सकते हैं, जिसके सहारे आप अपनी आँखों के चश्मे को उतार फेंक सकते हैं, यानी कि आँखों को स्वस्थ रख सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।